जय श्री हरि विष्णु, भगवान विष्णु की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। गरुड़ पुराण में कई ऐसे बातें बताई गई है जिनका पालन करने से घर में सुख समृद्धि आती है और कुछ ऐसे आदतें बताई गई है जिनसे हमेशा दूर रहने की सलाह दी जाती है। व्यक्ति की ये बुरी आदतें माँ लक्ष्मी को नाराज कर देती है और हमें पैसों की तंगी का शिकार बनना पड़ता है। तो आइए आज आपको बताते हैं कि वो कौन से काम हैं जिन्हें करने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है। करवे शब्द, ऐसे लोग जो दूसरों से करवा बोलते हैं वो माँ लक्ष्मी को कभी रास नहीं आते हैं। अपशब्द या कटु वचन बोलने वाले लोगों पर धन की देवी माँ लक्ष्मी कभी कृपा नहीं करती है, इसलिए हमेशा विनम्र रहें और छोटे बड़े सभी के साथ सम्मान पूर्वक पेश आएं। जो लोग गंदे कपड़े पहनते हैं, गंदगी में रहते हैं, हमेशा माँ लक्ष्मी उनसे नाराज रहती है। ऐसे लोगों के जीवन में कभी बरकत नहीं आती है। वे कितनी भी मेहनत क्यों न करें, लेकिन जीवन में सुख समृद्धि नहीं रहती है। माँ लक्ष्मी इन लोगों पर कभी कृपा नहीं कर, करती है, इसलिए रोज स्नान करना चाहिए, अपने अड़ोस पड़ोस की सफाई करनी चाहिए और स्वच्छ वस्त्र पहनने चाहिए। और देर तक सोने वाले लोग, जो लोग सूर्योदय के बाद भी सोते रहते हैं, वे जीवन में कभी सुख, सफलता और संपन्नता और अच्छी सेहत नहीं पा सकते हैं। ऐसे लोग दुख और दरिद्रता में ही जीवन बिताते हैं। इसी तरह शाम के समय सोने वाले लोगों से भी माँ लक्ष्मी नाराज होती है। वे कभी भी ऐसे घरों में वास नहीं करती है जहाँ लोग शाम के समय सोते हैं, क्योंकि शाम का समय घर में माँ लक्ष्मी के आगमन का समय होता है।